हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे इस बेबी मैट के बारे में, जो कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन है आपके बच्चों की सेफ्टी के लिए, Home Gym setup के लिए, या फिर आप घर में Yoga करते हो तो उसके लिए आपको मैट चाहिए, तो वो सारे यूज़ केसेस के लिए ये एक बढ़िया ऑप्शन है। तो इसमें मैं आपको कंप्लीट डिटेल्स बताऊंगा इस प्रोडक्ट के बारे में और बाकी मैट्स के कंपैरिजन में क्यों ये अच्छा है वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए। तो सबसे पहले देखते हैं इसका Build Quality. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो फोम मटेरियल है वो काफ़ी थिक है और बच्चों की सेफ्टी के पर्सपेक्टिव से ये क्वाइट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बच्चे गिरते रहते हैं और ज़रा चांसेस कि उनको कुछ ना कुछ लग सकता है हार्ड फ्लोर पे। तो ये काफ़ी इम्पैक्ट सह लेगा, जिस जितना इसका डेंसिटी है उससे काफ़ी इम्पैक्ट सह लेगा। और एक साइड में आप देखेंगे कि एक रफ सरफेस है, दूसरे साइड में प्लेन सरफेस है। तो अगर आपके बच्चे थोड़ा टॉडलर एज में हैं तो I would recommend कि आप ये रफ वाला सरफेस यूज़ करें जो एंटी स्लिप मटेरियल है, और अगर क्रॉलिंग बेबी है तो ये वाला सरफेस भी चल जाएगा। अभी नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है इसका अटैचमेंट, जो लॉकिंग mechanism है ये भी काफ़ी सिंपल है। तो आपको बस ये निकालना है और जो दूसरे मैट के नॉचेस है उसमें आप इसको इजीली फिट कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर आपको लगाना है, फॉर एग्जांपल इसको, आ, इसको थोड़ा बड़ा करना है तो आपको यहाँ से एक ये अटैचमेंट आप हटा सकते हो और फिर ये दूसरा वाला इसके ऊपर ऐसे बैठ जाएगा। तो इसको बस इस तरीके से आपको मैच करना है और यहाँ पे ये प्रेस फिट हो जाएगा। और ये interlocking जो mechanism है वो काफ़ी अच्छा है, इससे आप पूरा देख सकते हो कि मैं मैट हिला रहा हूँ फिर भी वो अटैचमेंट्स हिल नहीं रहे। तो जब आप ये पूरा सेटअप कर देते हो तो ये एक जगह पे रहेगा, सारे ब्लॉक्स फाइनली अटैच रह जाएंगे। और जो साफ़ करने वाली बात है तो वो भी काफ़ी इजी है। तो सिंपल सिंपल सा आप अगर एक ब्लॉक गंदा हो जाता है तो उसको आप निकाल सकते हो और इसको धो के फिर ड्राई करके आप वापस अपनी जगह पे लगा सकते हो। और जो मटेरियल है वो काफ़ी मॉइस्चर रेजिस्टेंट है, तो इससे होगा क्या कि अगर आपके बच्चे कुछ गिराते भी है तो आप इजीली उसको क्लीन ऑफ कर सकते हो विद अ वेट टिश्यू और वो जल्दी ड्राई भी हो जाएगा। अब टाइम होता है थोड़े टेस्ट के बारे में, तो एक ड्रॉप टेस्ट करके देखते हैं कि ये कितना इम्पैक्ट सह लेता है। तो आप देख सकते हो कि जो कुशनिंग है वो काफ़ी सारा इम्पैक्ट अब्जॉर्ब कर रहा है बहुत ईजीली और मैट पे कोई उसका इफ़ेक्ट भी नहीं है। ये सेम चीज़ अगर मैं फ्लोर पे गिराऊँ तो आप देख सकते हो कि हार्ड फ्लोर पे कितना इम्पैक्ट ज़्यादा होता है।
तो from a safety perspective I think ये काफ़ी अच्छे से काम करेगा। इसका पर्पस जो है uh, वो काफ़ी अच्छा रहेगा फ्रॉम अ सेफ्टी पर्सपेक्टिव। अब बात करते हैं इसके मटेरियल के बारे में, तो थोड़ा सा लिक्विड ड्रॉप टेस्ट भी करते हैं और देखते हैं कि कितना इजीली ये क्लीन हो सकता है। तो यहाँ पे अपन कुछ पानी गिराते हैं मैट पे और आप देख सकते हो कि वो उसके अंदर सोक इन नहीं हो रहा है, ऊपर ही पानी का लेयर है और देखते हैं कि इसको कितना इजीली अपन साफ़ कर सकते हैं। या तो बहुत ही इजीली ये साफ़ भी हो गया। अगर ज़्यादा पानी स्पिलेज हो जाता है तो थोड़ा इसको फ़ैन के नीचे भी आप सुखा सकते हो। वैसे कुछ मॉइस्चर इसके ऊपर दिखाई नहीं दे रहा है। तो Final Words इस प्रोडक्ट के बारे में मेरे ये रहेंगे कि ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है for a baby mat, for a gym mat या फिर एज अ Yoga mat. और इसमें आपको अलग-अलग ब्लॉक सेट्स के ऑप्शंस आते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे नौ ब्लॉक्स वाला सेट लिया था, वैसे अलग-अलग ऑप्शंस भी आते हैं। तो उन सारों के लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you for watching this video and do subscribe to my channel.